गुद मॉर्निंग स्टेंट्स आज विटा हम लेटर्स राइक से साइस की टू फोल्स डिस्कस करने वाले कोशन नमर थर्ड के उससे पहले हमें क्या बताता था उन दो जैट्स के नाम बताने थे जिनकी जैसे ही हम उन पर फोर सप्लाई करते हैं तो उनकी शेप चेज हो जात में अगर आप मॉल्ड करते हैं तो उसे शेप के अंतर चेंज हो जाती है ठीक सेकिंड था राइट थी वेस इन विच फोर्स हेल्प यूइं एविडे लाइफ फोर्स आपको बेटा एवरी डे लाइफ में किस किस तरीके से मदद करते हैं तो हम जब भी कोई भी डॉर ओप करते हैं या क्लोस करते हैं तो फोर्स का यह अप्लाई करते हैं दूसरा था कि जब भी हम कपड़ों को स्क्रीज करते हैं यानि कि छोड़ते हैं तब भी हमें फोर्स की रिक्वाइर्मेंट होती है जब भी हम हमारे विकल्ड के ओपर ब्रेक अप्लाई करते हैं तो भी हमें है तो यहां पर true i a d हम लिखेंगे आपर you cannot change the shape of an object by applying force आप एटा force apply करें किसी भी object की shape change नहीं कर सकते तो यह statement यहां पर false हो जाएगी क्योंकि अगर हम force apply करते तो object की जो shape है वो change whole भी सकते है और नहीं भी चीक है we cannot stop moving object by applying force हो कि हम किसी भी object की उपर अगर force apply करते हैं तो हम उस चीज को नहीं रोक सकते है तो यह statement false है हम रोक सकते है we cannot feel force but we can see it इसमिस नहीं लिखाए कि हम force को feel नहीं कर सकते है मैसूस नहीं कर सकते है बड़ देख सकते हैं तो यह statement भी क्या होगी false बलकि इसके opposite होता है हम force को feel करते हैं but we cannot see हम उसे देख नहीं सकते ठीक है तो इस statement आपकी false हो जाएगी तो यह आपकी true false statement थी कल अब डिस्कस करेंगे वीटा type of forces जो force के लगले type होते हैं उनके बारे में ओके थैंक्यू